सबसे पहली खबर आपके सामने इंटरनेशनल फ्रंट से रखते हैं, जहां पर हिंदुस्तान ने पिछले चौबीस घंटे बल्कि पिछले बारह घंटे में Pakistan पर दो शदीद सफारती हमले किए हैं।
Because India में जो इलेक्शन चल रहे हैं उसी की मुहिम में उनके जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने भी तड़ी लगाई Pakistan को कि हम कश्मीरियों का जो बेल आउट पैकेज है, जो उनका बेल आउट पैकेज थोड़ा सा तुम्हें भी दे देते अगर तुम इंसान के पुत्र बनते।
अब उनके जब फॉरेन मिनिस्टर की बारी आई Jaishankar की, तो उन्होंने Pakistan के कानों पर चपेड़ें दी। माजरत के साथ ये लफ्ज़ मीन रख रख के चपेड़ें दी उन्होंने। उन्होंने तो एक कहा कि Pakistan गलाज़त में गिरा हुआ है।
शायद इंडियंस एक वे आउट ढूंढ रहे हैं कि इतना टेम्परेचर इंक्रीज करें कि एस सी ओ समिट में आने की जरूरत ही ना पड़े, या इतनी बेइज्जती करके आए एस सी ओ समिट कि बड़े ऊपर से आए।
तो मुझे लग रहा है कहीं आइंदा हम बेल आउट पैकेज के लिए कहीं हिंदुस्तान का रुख ही ना ले लें।
हाय।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। तो दोस्तों जैसा कि आपने इंट्रो में देखा, बाकी आपको ये पता ही होगा कि Jaishankar सर ने UN के अंदर भाई साहब Pakistan की जो बेइज्जती करी थी, उसके बाद से मैं भाई कल से इंतजार कर रहा हूँ कि कोई पाकिस्तानी मेन स्ट्रीम मीडिया में इस बारे में कुछ बात करे, लेकिन कैसे बात करेंगे भाई, बेइज्जती जो करी है Jaishankar सर ने पूरे दुनिया के देशों के सामने। लेकिन इस पे तो देखो पाकिस्तानियों ने कोई बात नहीं करी थी। हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं Rajnath Singh सर, उन्होंने भाई मतलब Pakistan की नो बॉल पे छक्का मार दिया है। मतलब उन्होंने तो इतनी बड़ी बेइज्जती कर दी है कि उन्होंने बोला है, सिंपल सी बात बोली है कि भाई Pakistan जो दुनिया में चारों तरफ भीख मांगता फिर रहा है, अगर यही Pakistan अच्छे बच्चे की तरह से व्यवहार करता, हमारे पड़ोसियों का अच्छे बच्चे की तरह व्यवहार करता, तो हम इसको Pakistan को I am F से ज़्यादा बेल आउट दे देते। मतलब जितना हमने जम्मू कश्मीर के लिए पैसा दिया है, बजट दिया है, उससे ज़्यादा तो हम Pakistan को दे देते। मतलब इसमें पाकिस्तानी को तो भाई भयंकर सुलगी हुई है। आज शाम को देखते हैं पाकिस्तानी मेन स्ट्रीम मीडिया की तरफ से कोई बयान आता है कि नहीं आता है। बाकी आप इंटरेस्टिंग वीडियो एंजॉय करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।
सबसे पहली खबर आपके सामने इंटरनेशनल फ्रंट से रखते हैं, जहां पर हिंदुस्तान ने पिछले चौबीस घंटे बल्कि पिछले बारह घंटे में Pakistan पर दो शदीद सफारती हमले किए हैं। नरेंद्र मोदी आए आ, आ, अमेरिका में, उन्होंने Pakistan के बारे में कोई बात नहीं की। उन्होंने विकास की बात की। विकास का मतलब है डेवलपमेंट, हिंदी में मेरा ख्याल है डेवलपमेंट को, प्रोग्रेस को विकास कहते हैं। It was a complete show of engagement, power and integration within the western powers. उसमें वो क्वाड की मीटिंग भी थी जिसमें जापान, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और हिंदुस्तान, और उसमें भी अमेरिका और हिंदुस्तान का जो हेड ऑफ स्टेट था, मीन बाइडन और उसके साथ नरेंद्र मोदी आगे चल रहे थे, ऑस्ट्रेलियन और जापानीज जो प्राइम मिनिस्टर थे वो पीछे चल रहे थे। तो टोन सेट हो गई कि हिंदुस्तान कहाँ खड़ा है। उसके बाद वो एक इंटरनेशनल लीडर के तौर पर कंडक्ट किया और Pakistan का बिल्कुल जिक्र नहीं किया। माजी में जब भी हिंदुस्तानी प्राइम मिनिस्टर आता है वो जाहिर है Pakistan के ऊपर कोई ना कोई तबर्रा बोल के जाता है, लेकिन इस दफ़ा उन्होंने कुछ नहीं बोला। तो हम सोच रहे थे कि शायद वो विकास की तरफ फोकस्ड है और वो Pakistan के ऊपर बात ही नहीं करना चाहते, वो हमें इस काबिल ही नहीं समझते कि उन्होंने हम पे बात करनी है। लेकिन उन्होंने हमें इस काबिल समझा ज़रूर, लेकिन डाउनग्रेड करके। उन्होंने ये जिम्मेदारी अपने वुज़रा की लगाई हुई थी, उन्होंने डाउनग्रेड किया, उन्होंने खुद हमारे बारे में बात नहीं की। अब उनके जब फॉरेन मिनिस्टर की बारी आई Jaishankar की, तो उन्होंने Pakistan के कानों पर चपेड़ें दी, माजरत के साथ ये लफ्ज़ मीन रख रख के चपेड़ें दी उन्होंने। उन्होंने तो एक कहा कि Pakistan गलाज़त में गिरा हुआ है, Pakistan के माशरे को पहली दफ़ा उन्होंने चैलेंज किया। आज के दिन तक हिंदुस्तान ने Pakistan की सोसाइटी पर कभी बात नहीं की थी, Pakistan पर, Pakistan के डिफेंस के सिस्टम पर, Pakistan के Pakistan को हमेशा ये कहा कि Pakistan टेररिज्म में इन्वॉल्व है, ये सब। उन्होंने पहली दफ़ा दुनिया को एक डिफरेंट लेवल पर एंगेज किया और कहा कि Pakistan का जो माशरा है उसके अंदर जो प्रॉब्लम्स है उससे अब हमारी सोसाइटी इम्पैक्ट हो रही है। ज़रा टेंजेंट चेक कीजिए, अगर आप ज़रा लाइन चेक कीजिए वो कौन सी ले रहे हैं।
पहले तो आ, इंडिया ने पहली बार, आ, और ये बहुत खौफनाक डेवलपमेंट है कि जब इंडियन फॉरेन मिनिस्टर ने अपनी स्पीच की तो पहली बार Pakistan के अंदर जो हो रहा है उस पे इंडिया ने बात की। ये हमने पहले नहीं देखा। यस, इंडिया और Pakistan तू तू मैं मैं सत्तर पचहत्तर साल से करते आ रहे हैं अक़वाम मुत्तहिदा में, मगर ये जो हुआ है, जो फॉरेन मिनिस्टर Jaishankar ने बोला है वो हमने पहले नहीं सुना। फॉरेन मिनिस्टर Jaishankar ने इफेक्टिवली बोला है कि Pakistan को तो फौजी चला रहे हैं, ये हम जो हम दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है, हमारे ऊपर ये इनकी क्या शक्ल है बात करने की, ये तो खुद ही जो है एक डिसफंक्शनल स्टेट है। साथ साथ Pakistan के अंदरून में जो टेररिज्म चल रहा है उस पर भी पहली बार हमने ये जुबान नहीं देखी कि इंडियन फॉरेन मिनिस्टर ने इतनी सख्त जुबान इस्तेमाल की हो। तो वो you know everything is coming home to roost वाली जो बात है वो शुरू होती है कि पहली बार अब जो अंदरूनी आपकी जो वीकनेसेस हैं वो नजर आने लगी। It's really sad कि पाकिस्तानियों का जो राइट ऑफ रिस्पॉन्स था वो काफी वीक था। The Pakistani didn't respond और इंडियंस ने एक नहीं दो हमले किए। एक तरफ तो बेइज्जती करके चले गए, और वो बाय the way जो पिछले जो हर साल इंडियंस बात करते हैं Pakistan के बारे में ये दहशतगर्द मुल्क है, इसने उसामा बिन लादेन को रखा था वगैरह वगैरह, वो तो बातें की ही की, मगर जो अंदरून खाना की जो बातें हैं कि जो हम आपस में बातें करते हैं, फॉर्म पैंतालीस, फॉर्म सैंतालीस, जाली हुकूमत, फौजी हुकूमत, एस्टैब्लिशमेंट की हुकूमत, ये बातें अब हिंदुस्तानी करने लगे हैं। This is Strange. What's also strange is that because India में जो इलेक्शन चल रहे हैं उसी की मुहिम में उनके जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने भी तड़ी लगाई Pakistan को कि हम कश्मीरियों का जो बेल आउट पैकेज है, जो उनका बेल आउट पैकेज थोड़ा सा तुम्हें भी दे देते अगर तुम इंसान के पुत्र बनते। तो इंडिया अब ऐसी बातें करने लग गया है। इंडियन सोशल मीडिया ने आपका नाम रखा हुआ है भिखारिस्तान, कि आप भिखारी हैं, और आप जो आप टेक्निकली हैं because आप I am F की अपनी पच्चीसवीं ट्रांच पे हैं, तो इंडियंस जो हैं आपको अब टीज करने लग गए हैं और इंटरनेशनली आपकी बेइज्जती अब नेक्स्ट लेवल पे करने लग गए हैं, इस लेवल पे करने लग गए हैं कि जब आपका प्राइम मिनिस्टर बोलता है तो अपने फॉरेन मिनिस्टर को भेजते हैं, इवन अपने प्राइम मिनिस्टर साहब उनके नहीं बोलते आपकी सतह पे। तो ये होने लग गया। But this is really important because in the next two weeks the Indians are expected to be in Islamabad. और इस सब में क्या इंडियंस आप अपनी तरफ से कैसे सजेस्ट करेंगे, कैसे एनालाइज करेंगे कि आप इतनी बदतमीजी करके Pakistan आएंगे? शायद इंडियंस एक वे आउट ढूंढ रहे हैं कि इतना टेम्परेचर इंक्रीज करें कि एस सी ओ समिट में आने की जरूरत ही ना पड़े, या इतनी बेइज्जती करके आए एस सी ओ समिट कि बड़े ऊपर से आए।
काइंड ऑफ उन्होंने ये कहने की कोशिश की, वर्ड यूज़ नहीं किया, लेकिन Pakistan को जैसे उन्होंने नासूर कहा और कहा कि पूरी दुनिया जो है वो इसको कंडेम करे वरना ये फैल जाएगा हर जगह पर जो Pakistan हमें फैला रहा है। और साथ साथ उन्होंने कहा कि Pakistan ने जो गलत कारियाँ की हैं उस पर Pakistan अब खुद धंस रहा है। कारमा का लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया, उन्होंने कहा कि कारमा जो है वो Pakistan तक आ पहुंचा है, Pakistan ने जो बोया था वो काट रहा है Pakistan. ये उन्होंने तकरीर की। मीन हिंदुस्तानी प्राइम मिनिस्टर Pakistan के बारे में बात नहीं कर रहा, डाउनग्रेड करके वो अपने फॉरेन मिनिस्टर को दे गया है कि Pakistan को सफारती लेवल के ऊपर आप ह्यूमिलिएट करें। अब आगे चलते हैं। अभी उनकी तकरीर शाह सुर्खियों का हिस्सा बनी ही थी कि हिंदुस्तान के वो वाले वजीर, जी हाँ, जिन्होंने घुस के मारने की बात की थी और वापस दोबारा माजरत के साथ ये लफ्ज़, लेकिन आपका वो बेशर्म रंगबाज जो आ, इस टाइम डिफेंस मिनिस्टर लगाया हुआ है, वो शायद फॉरेन मिनिस्टर भी थे उस टाइम, उन्होंने आगे से बयान पकौड़े के वज़न के ऊपर दिया था। याद कीजिए कि पाकिस्तानी जो हैं वो कितने पकौड़े खाते हैं, पाँच करोड़ पकौड़े रोज़ पाकिस्तानी खाते हैं। ये ट्वीट था उस दिन का ख्वाजा आसिफ का। आज उन्होंने डबल डाउन किया अपनी पोजीशन पे। उन्हीं जो आप हिंदुस्तान के डिफेंस मिनिस्टर कह लें आप उन्हें, उन्होंने डबल डाउन किया है और आज उन्होंने ये कहा है, ज़रा चेक कीजिए, मैंने आपको Jaishankar की स्टेटमेंट्स तो बता दी, अब ये क्या कह रहे हैं? ये कह रहे हैं कि Pakistan जो गली गली मांगता फिरता है, जी हाँ, वो कह रहे हैं कि Pakistan जो गली गली मांगता फिरता है, अगर Pakistan ने हमसे रिश्ता बेहतर रखा होता, Pakistan ने अच्छे बच्चे की तरह बिहेव किया होता, तो अभी हमने मकबूजा कश्मीर को बेल आउट पैकेज दिया, I mean मकबूजा कश्मीर में डेवलपमेंट पैकेज दिया, बेल आउट मैंने गलत वर्ड यूज़ कर दिया, मकबूजा कश्मीर में हमने डेवलपमेंट पैकेज दिया है, हम Pakistan को भी बेल आउट कर सकते थे।
तो देखो, पहले तो पी एम मोदी ने Pakistan का नाम नहीं लिया, सिंपल सा टेररिज्म और डेवलपमेंट के बारे में बात करी पी एम मोदी ने और अपने देश के लिए बात करी।
उसके बाद हमारे जो जो हमारे क्या भिखार मतलब जो कटोरा शरीफ है वो आते हैं, वो भाई साहब पूरा इंडिया कश्मीर इंडिया कश्मीर, सबसे ज़्यादा वर्ड उनके पूरी स्पीच में इंडिया और कश्मीर को लेके थे। उसके बाद हमारे जो मतलब यंगेस्ट जो डिप्लोमेट है उन्होंने काफ़ी अच्छा धोया Pakistan को, तगड़ी वाली बेइज्जती करी। फिर उसके बाद में हमारे फॉरेन मिनिस्टर Jaishankar सर वो आते हैं, वो तो भाई सीधा बोल देते हैं कि Pakistan का जो भी हाल है आज, Pakistan के अंदर जो भी हो रहा है वो Pakistan के खुद के कर्म है। Pakistan को बहुत अच्छा धोया सभी देशों के सामने। एंड then उसके बाद में भाई हमारे defence minister minister Rajnath Singh sir वो कहाँ पीछे रहने वाले हैं, उन्होंने तो भाई नहले पे दहला मारा है। और मतलब जो पाकिस्तानियों को बोला जाता है भिखमंगा, उसी को लेके Pakistan को इतना पेला है भाई। पाकिस्तानियों की मैं कह रहा हूँ कि साल भर तक सूझी रहेगी। और शाम को देखते हैं Pakistan का मेन स्ट्रीम मीडिया क्या बात करता है इस बारे में। बाकी दोस्तों आपका क्या कहना है, अपनी राय comment में जरूर देना। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।